नमस्कार फ्रेंज फ्रेंज साथ हम मास्क बनाने वाले हैं सिर्फ एक कट से तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो देखे फ्रेंज हमने ये कपड़ा लिया इसी से हम मास्क बनाने वाले हैं कपड़े का लंबाई है 10 इंच चोड़ाई है 10 इंच इसे हम इस तरह से एक बार फोल्ड करेंगे फिर इसे इस तरह से एक बार फोल्ड करेंगे अब देखिए इसके हम सेंटर में यहां पे मार्क करेंगे तो यहां हमारे साढ़े नौ आ रहा है हम यहां पाच इंच दो पॉइंट ले लेंगे यह हमारा सेंटर हो जाएगा तो देखिए हमने यहां पे सेंटर में निसान लगा दिया नापेंगे हमारा यहां पे 5 इंच आ रहा है तो हम इस साइड से भी 5 इंच पे निसान लगाएंगे और इस साइड से भी 5 इंच पे निसान लगाएंगे अब निसान लगाने बाद देखिए हम इसे पहले इस साइड से इस साइड निसान बना देंगे इस साइड से इस साइड बना देंगे तो देखिए हमने दोनों निसान बना दिया है अब हम इसकी कटिंग कर देंगे अब देखिए यहां से हम वन इंच पे निसान लगाएंगे इस साइड से और इसकी कटिंग करेंगे तो देखिए यहां पे हमारा साढ़े तीन आ रहा हम यहां पे सेंटर में मार्क करेंगे अब हम हाफ इंच जितना यहां पे मार्क कर देंगे मार्क करने बाद फिर हम प्लेट की हिल्प से जो मार्क हमने किया है वहां से हम यहां पे मिला देंगे तो देखिए हमने कट्इंग कर दिया हम इसे ओपेन करेंगे और देखी इस साइड से हम इसे पुरा पकड़ते हुए जुलाई में शिलाई कर देंगे। तो देखे फ्रेंज हमने इसे सिधा कर दिया है अब देखे ये जो खुला हुआ इसे हम अंदर करते हुए इसकी लंबाई है 7 इंच दोनों हमारा ये elastic सेम साइज का है तो हमने जो ये अंदर के side किया है इससे तरह से इसे भी अंदर के साइड कर देंगे लास्टिक है इसी लास्टिक को हम इसमें ऐसे डाल देंगे डालने के बाद हम इस पे सिलाई लगा देंगे इस साइड भी और इस साइड भी तो देखे फ्रेंज हमने सिलाई लगा दिया है लास्टिक लगा के और यह हमारा बच्चों का म तो देखिए हमारा परफेक्ट मास्क बनके तयार है और यह बिल्कुल बच्चों में परफेक्ट आएगा तो फ्रेंच उम्मीद करते हैं कि आज केills कवला वीडियो आप लोको पसंद आया होगा तो वीडियो पसंद आया हो वीडियो को दिल से लाइक कीजिए चैनल पर नय हैं तो सब्सक्राइब कर दिजिए गा तो मिलते हैं सद Nur